नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूँ सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं टेंथ ऑफ October 2023 के बारे में। 10 October 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आपको इस दिन को बहुत ज़्यादा अच्छा बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के मैसेज ऑफ द डे के बारे में। आज के दिन का महत्वपूर्ण संदेश क्या है? कई बार आसपास की चीज़ों को लेकर के या आसपास की चीज़ों को देख करके हम काफ़ी ज़्यादा भ्रमित हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं और बिना सोचे बिना समझे कुछ इस तरह के थॉट अपने दिमाग में बना लेते हैं जिसकी वजह से हमारा एक सुखी जीवन भी बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है। जैसे अभी रिसेंटली इजराइल के साथ जिस तरह की स्थितियां चल रही है और इजराइल में जिस तरह की युद्ध की स्थितियां बन रही है, बहुत सारे लोगों ने अभी से ये मन बना लिया है कि वर्ल्ड वॉर होने वाला है। और इस तरह की चीज़ें जब आप अपने दिमाग में बना लेते हैं तो ये नेगेटिविटी कहीं ना कहीं आपकी अच्छी खासी लाइफ जो अभी आप कर रहे हैं अपनी लाइफ में उसको भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव कर देती है। एंड इसकी वजह से आप अपनी अच्छी चीज़ों की तरफ फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और कई सारे मैसेजेस आ चुके हैं सुबह से मेरे पास कि सर इस तरह, इस तरह की स्थितियां बन रही हैं तो अब आगे क्या हम बच पाएँगे या नहीं बच पाएँगे। सो आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, क्योंकि आज का दिन अपने कॉन्फिडेंस को बनाने वाला दिन है, क्योंकि आज के दिन में कुछ इस तरह के ट्रेड्स हैं, ग्रहों की स्थितियां कुछ इस तरह से है जो कि अपने कॉन्फिडेंस को और ज़्यादा बढ़ा करके, अपने आत्मविश्-, आत्मविश्वास को और ज़्यादा बढ़ा करके अपने आप को स्टेबल करने की आप कोशिश कर सकते हैं। इसी वजह से आज का मैसेज ऑफ द डे आप सभी के लिए यही है कि आप सभी जितना हो सके अपने आप को बैलेंस करें, जितना हो सके अपने आप को रिलैक्स करने की कोशिश करें और इसी के साथ-साथ अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाने का प्रयास ज़रूर करें। अपने आसपास की चीज़ों से भ्रमित होकर के, अपने आसपास की चीज़ों से अपने आप को नेगेटिव करने की बजाय अपने आप को थोड़ा सा पॉजिटिव करने की कोशिश करें तो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी मेरे मैसेज को समझ गए होंगे कि मैं क्या आपसे कहना चाह रहा हूं। आज के दिन का नंबर देखिए, number 10, number 1, number 1 जो है वो सूर्य का नंबर है। दिन जो है वो मंगलवार का दिन है। हनुमान जी की आराधना यहाँ का अगर आप कर लें आज के दिन में तो डेफिनेटली कॉन्फिडेंस तो बढ़ना ही बढ़ना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। प्लस नंबर 1 अपने आप में एक बहुत ज़्यादा पावरफुल नंबर है। नंबर 1 आत्मविश्वास को बढ़ाने वाला नंबर है, तो इस वजह से दिन की जो कैलकुलेशन है ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग बन जाती है।
इसी के साथ साथ आज के दिन में ग्रहों और नक्षत्रों के योग से कुछ बहुत अच्छे योग यहाँ पर बन रहे हैं, जिसकी वजह से आज अगर ये उपाय जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आप कर लेते हैं तो जीवन की काफ़ी सारी समस्याएँ आपकी कम होने के रास्ते बन जाते हैं। पहली चीज़ आपको क्या करनी है, नोट कर लीजिएगा प्लीज़। सबसे पहले आज के दिन में सुबह सुबह जब आप उठेंगे तो सूर्यदेव को नमन जरूर करिएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और सूर्यदेव को नमन करने के बाद अपने घर के बड़े बुजुर्गों को नमन जरूर करिएगा, उनसे आशीर्वाद जरूर लीजिएगा, इससे भी आपको बहुत बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और खासकर पिता समान व्यक्ति का आज पूरे दिन में आदर सम्मान करिएगा और उनके लिए अपने मन में किसी भी तरह के कटु वचन, कटु भाव न रखें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आप सभी का काम आसानी से बनेगा और आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो आज के दिन में बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं, बहुत ज़्यादा मानसिक तनाव है, बहुत ज़्यादा अनस्टेबिलिटी लाइफ में चल रही है। तो आज आप सभी क्या करेंगे, कपूर और लौंग लीजिएगा और सुबह और शाम दोनों समय एक कपूर और दो लौंग आप एक साथ जलाइएगा और उसके बाद उसका जो राख बन जाता है या उसका जो बच जाता है उसे आप अपने घर के बाहर किसी पौधे में डाल दीजिएगा और उसके ऊपर पानी डाल दीजिएगा। और जब आप उसके ऊपर पानी डाल रहे हैं तो आप अपनी कोई भी जो सबसे बड़ी समस्या है उसे आप बोल दीजिएगा कि मेरी ये समस्या खत्म हो जाए। सेम समस्या आपको सुबह और शाम दोनों टाइम बोलनी है, अगर आप दोनों टाइम ये उपाय कर रहे हैं तो। अगर आप किसी भी एक समय ये उपाय कर रहे हैं तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों टाइम करेंगे, डबल इंपैक्ट मिलेगा, अच्छा रहेगा। बट मेक श्योर कि ऐसा ना हो कि सुबह आपने अलग समस्या बोली और शाम को आपने अलग समस्या बोली, ऐसी गलती मत करिएगा। इसके अलावा आज काजल का टीका अपने माथे पर ज़रूर लगा दीजिएगा, इससे आपको बहुत अच्छे फायदे मिलेंगे, नकारात्मकताएं दूर रहेंगी और आपके आसपास का एरिया अच्छा बनता हुआ नजर आएगा। कोई व्यक्ति अगर आपके ऊपर गलत नज़र रखता है तो वो आपको नहीं लग पाएगी और आप बच जाएंगे, इस तरह की योग अच्छे बनेंगे। आज के दिन में सुंदरकांड का पाठ अगर आप कर पाएं तो ज़रूर कर लीजिएगा। अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया जलाइएगा और सुंदरकांड का पाठ कर लीजिएगा, इससे भी आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। आज कौन सा एंजल नंबर आपके लिए बहुत ज़्यादा खास रहेगा ये आप नोट कर लीजिएगा प्लीज़। आज का नंबर रहेगा one two three three four। बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल नंबर रहेगा और आप सभी के लिए ये नंबर काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन लेकर के आएगा, काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेकर के आएगा एंड जो ऑब्स्टिकल्स हैं, जो परेशानियां हैं, उन्हें दूर करने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलते हुए नजर आएगी। तो इसीलिए आज के दिन में इस नंबर को कम से कम चार बार ज़रूर रिकॉल करिएगा, इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, कौन सा अफर्मेशन आपको सारी चीज़ें देता हुआ नजर आएगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज़। आपको बोलना है the universe The universe constantly supplying या कॉन्स्टेंटली सप्लाईज, दोनों में से आप कुछ भी बोल सकते हैं, एक ही बात है। Prosperity, happiness and money to me, ये आपको बोलना है कि the universe constantly supplying happiness, prosperity and money to me, मतलब कि यूनिवर्स मुझे सारी खुशियां कंटिन्यूसली दे रहा है और मैं ज़रूर उसे ग्रहण कर रहा हूं। तो डेफिनेटली जब आप ये अफर्मेशन बोलेंगे तो आपको वो वो फीलिंग, वो वो एनर्जी आपके अंदर जनरेट होगी एंड आपको महसूस होगा कि किस तरह से ये चीज़ें आपके पास आ रही हैं और किस तरह से ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ से दूर जाते हुए नजर आ रहे हैं। आज के दिन में आप सभी कौन से गोल्डन विश टाइम पर अपनी एक विश पूरी कर सकते हैं, नोट कर लीजिएगा प्लीज़। और कौन सा वो समय जो बहुत ज़्यादा टफ है आपके लिए आज के दिन में, जिससे आपको आराम से निकालना है, ये भी आप नोट कर लीजिएगा। आज 12:30 से लेकर के 1:30 तक के बीच का जो समय है ये थोड़ा सा टफ टाइम रहेगा। मानसिक तनाव ज़्यादा हो सकता है, किसी के साथ अनबन हो सकती है और वर्क प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। तो इस समय को आप आराम से निकालिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा 3:30 से लेकर के 4:30 तक के बीच का समय बहुत अच्छा समय है। इस समय में कोई भी ज़रूरी काम करना चाहें आप कर सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत सारी आप कह सकते हैं कि चीज़ें लेकर के आ रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ लेकर के आ रहा है, बहुत ज़्यादा एक आप कह सकते हैं मौके लेकर के आ रहा है कि आपको अचीवमेंट मिल सकते हैं, बट इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ेगी। इसलिए आज से ही प्लान कर लीजिए कि पूरे साल में आपको क्या करना है एंड मेक श्योर डेडिकेटेड, डेडिकेटेड होकर के काम करिएगा। दो तीन नाव में पांव रख करके मत चलिएगा, क्योंकि आने वाला साल आप सभी के लिए तभी फ़ायदा देगा जब आप किसी एक चीज़ को बहुत अच्छे से करने की कोशिश कर रहे हैं और उसी चीज़ के पीछे अच्छे से लग रहे हैं। उम्मीद करता हूँ जब आप इस तरह की चीज़ें करेंगे तो आपको अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे और आप अपने आप को और अच्छे लेवल पे एक्सप्लोर करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।